एक बार एक गाउं में हरिया नाम का एक आदमी अपनी बीवी पूजा और बच्चों रेनू और विवेक के साथ रहता था। रेनू और विवेक बहुत शरारती थे, वो अक्सर स्कूल या अपने मुहले में शैतानिया करते रहते थे। एक दिन जब हरिया घर में होता है, तभी रेनू और विवेक स्कूल से आते हैं। हरिया उन्हें डाटते वे बोलता है, तुम दोनों चुप करो, बढ़ना बढ़ना नहीं है, जब देखो लड़ते रहते हो, तुम्हारी भाषा देखी है, कितनी खराब हो गई है। ये सब छोड़ो जी, इतने दिन से कहे जा रही हूँ, एक नया कूलर ले आओ, लिया तु जाता नहीं, वो शर्मा है न, नया ऐसी लाया है, और तुम एक कूलर भी नहीं खरीते। क्या बात कर रही हो प्रियतम, गर्मी है नहीं, इसी लिए नहीं लाता कूलर, वरना तुम कहो और कूलर ना आए, ऐसा कैसे हो सकता है, हूं। तुम तो रह नहीं दो, कंचूस कहीं के, पचास डिग्री तो हो गया है टेंपरिचर, अब क्या उबालना है तब लाओगे। तुम चिंता ना करो, मैं आज ही कूलर लेकर आता हूं, मेरी हिमाम वाली नी। फिर हरिया घर से निकलता है, और सीधा इलेक्ट्रोनिक की दुकान पर जाता है, और उसे कूलर के लिए बोलता है। कूलर वाला भाया उसे एक कूलर दिखाता है, लेकिन हरिया को वो पसंद नहीं आता। अरे भाई, क्या बेकार कूलर दिखा रहे हो, कम से कम मेरे लेवल का दमदार कूलर दिखाओ, मेरी प्रियतम को गिफ्ट करना है। सार, मैं अब आपको एक कूलर दिखाता हूं, और ठंडा भी खूब करेगा सार। हरिया को देखते ही वो कूलर पसंद आ जाता है और वो उसे घर ले जाता है, और सब खूश हो जाते हैं। वाँ पती देव, मज़ा आ गया, तुम तो सच में कूलर ले आए, वाँ, फिर रात में सब लोग कूलर चला कर सो जाते हैं, तभी उसी एरिया में रहने वाली रीमा चोर रात में हरिया के घर चोरी के इरादे से गुस्ती है, का बात है, हमरे गाउं के लोगन भी अमीर हुए जा रहे हैं, भगवान इनका बरकत दे, था कि हम हूँ अमीर हो सके, इनकर घर चोरी करके, लागत है हमका हमारी नजर लग गई, काली जुबान लागत है तेरी, इनके घर में तो कुछ हो नहीं, क्यों न ये कूलर ही उठालू? इसके बाद रीमा कूलर उठाने लग जाती है, लेकिन जल्दबाजी में वो कूलर को स्विच ओफ करना भूल जाती है, उसे बिजली का बहुत तेज जटका लगता है और वो कांपने लग जाती है, अरे मर गई रहे बच्चाओ मुझे, लेकिन करेंट इतनी तेज होता है क वो वही मर जाती है और उसकी आत्मा उसके शरीर से बाहर आ जाती है, और वो चुडैल बन जाती है उसके बाद रीमा चुडैल उसकूलर के अंदर घुश जाती है, अगले दिन हरियो और उसके घरवालों को रीमा की लाश मिलती है अरे ये तो रीमा चोर है, और थोकर भी चोर ही करती है ये, और ये यहाँ कैसे मरी पड़ी है चि-चि-चि मुझे लगता है, इस कूलर से करंट लगकर ये मर गई है, इस कूलर को बहर ही फेक दो, मनहूस हो चुका है अब ये फिर हरिया गाओ के और लोगों को बुला लेता है और फिर गाओं वाले मिलकर रीमा का अंतिम संसकार कर देते है और हर्या भी कूलर को गाउं के बाहर फेकाता है रात होते ही चुडैल बाहर आ जाती है और शिकार की तलाज में खूमने लगती है तब ही वहाँ एक शराबी आ जाता है तब ही उसकी नजर कूलर पर पड़ती है और वो कूलर उठा लेता है और अपने घर लेकर के चला जाता है और घर पर जाकर कूलर चला देता है वा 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 लाइफ वो तो आप उनके जैसी मास्त दारू फ्री की थंडी हवा आज तो लग रहा है आप उने इच भगवान है तभी चलते कूलर में से चुडैल बाहर आ जाती है मसा आ गया थंडी थंडी हवा में शिकार करूंगी क्या बात है भाई साब? क्या बात है? क्या हसते हूँ आप? मज़ा आ गया और क्या रोबिली आवाज है आपकी? वा वा भाई साब वा बिलकुल बिग बॉस के जैसी लगती है वा भाई साब वा मैं तुझे भाई साब लगती हूँ और बिग बॉस के जैसी आवाज बता रहा है, रुक, अभी मज़ा चखाती हूँ तुझे। ऐसे कहकर चुडैल शराबी को मार डालती है और उसका मांस खाने लगती है, तब ही उसकी नजर पास में पड़ी, एक शराब की बोतल पर पड़ती है और वो उस शराब की बोतल को पानी समझ कर पी जाती है। अरे, ये क्या है, मैंने ये क्या पी लिया, मुझे तो चक्कर आ रहे है, और दुनिया भी गोल-गोल गूम रही है, मज़ा आ गया। अगले दिन गाउं के लोगों को शराबी के मरने का पता चलता है और वो लोग उसके घर पर इकटे हो जाते हैं। ओहू, लगत है कौनों जंगली जनवर, गाउं में खुचाया होगा, इके घर मा, देखो तो विचारे को कितनी बुरी तरह मारा है, और हा भी गया है। चला भाया, इके लिए तो अच्छा ही हुआ, रोजदारू पी के यहां वहां नाले में ही गिरता रहता था और शराब की बदबू तो इतनी मारता था कि कुछ का हो ना। तभी गाउं वालों की नजर वहां पड़े कूलर पर पड़ती है। गाउं वालों को लालू की बात अच्छी लगती है और वे शराबी का अंतिम संसकार करके कूलर गाउं के पंचायत भवन में रखतेते हैं। उसी राद जब सरपंच वहां बैट कर काम कर रहा होता है तभी कूलर में कुछ आवाज होती है। अरे ये क्या हुआ? अभी तो कूलर इतना अच्छा चल रहा था। एक दम से इसमें से कैसी आवाजे आने लगी। सरपंच उठता है और कूलर की तरफ जाता है तभी कूलर में से चुडैल बाहर आ जाती है। मर गया रहे ये ये नास मिटी चुडैल कहां से आ गई। रुख जारे सरपंच के बच्चे तुझे मुझसे कोई नहीं बजा सकता। मेरा शिकार है तू। तभी सरपंच को ऐसे भागते देख लालू और कालू देख लेते हैं। अरो सरपंच जी ऐसे को भाग रहे हैं लुंगी उठा के। आपके पीछे क्या भोजी पल गई है। अरे नास मिटो भाग लो तुम भी यहां से। यहां तो तीन शिकार हो गए। एक तो पकड़ में आई जाएगा। चुडैल को देख लालू और कालू भी भागने लगते हैं। तीनो भागते भागते गाउं के मंदिर के पहुँच जाते हैं। लालू जोर से पुजारी जी को आवाज लगाता है। लालू के चिल्लाने से पुजारी जी बाहर आ जाते हैं। लालू पुजारी जी को सारी बात बताता है। अरे ये पंडित वा तो दोगला निकला। अकेले ही छप गया। हम तीनों को बुफे बना कर। आज जंदा पत जाओं। आल इसकी पुजारी जीरी निकालता हूं। अरे का है परबत सर पर उठा रहे हो। आप ही के लिए मंदिर में गय थे। तबी पुजारी को देखकर चुडैल गुस्से में आ जाती है। अच्छा तू बचाएगा मेरी शिकारों को मुझसे। आज पहले तुझे मारती हूं फिर इन तीनों को। लेकिन चुडैल जैसे ही पुजारी जी की तरफ बढ़ती है, पुजारी जी भगवान शिवजी की मूर्थी उसके आगी कर देते हैं। मूर्थी में से एक तेज प्रकाश निकलता है और चुडैल पर पढ़ता है और चुडैल वही भस्म हो जाती है। मूर्थी